परिचय आत्या अपने माता पिदा के साथ चलने ही में रहती है, उसकी चाची मुंबई में रहती है, वह हर साल अप्रेल के महीने में अपनी चाची के घर घूमने आती है, अता वह दक्षन से पश्चिम दिशा की ओर सफर करती है, इस हथ्याय में आप दिशाओं के विशे में जानेंगे, आओ सीखें, चार मुख्य दिशाओं को पहचानना, किसे स्थान की स्थिती को जानने के लिए दिशासूजग का प्रियोग करना, सामानने दिशाओं, बाईं तरफ मुड़ें, दाईं तरफ मुड़ें, सामने की तरफ चलें, वापस पीछे आए जब लोग हम से दिशाओं के विशे में पूछते हैं, तब हम इन शब्दों का ही प्रयोग करते हैं चार सामानने दिशाओं, बाएं, दाएं, सामने और पीछे को बताने के लिए हम अपने हातों का भी प्रयोग कर सकते हैं मुख्य दिशाओं चार मुख्य दिशाओं होती हैं ये उत्तर, पूर्व, दक्षिन और पश्चिम हैं इन दिशाओं को प्रदर्शित करने के लिए N, E, S और W इन चार शब्दों का प्रयोग किया जाता है ये जै है वह सूरज की तरफ मुख करके खड़ा हुआ है सूरज पूर्व की तरफ से निकलता है इसलिए पूर्व दिशाओं उसके सामने है इसका मतलब है कि पश्चिम उसके पीछे की तरफ है उत्तर दिशा उसके बाई तरफ है और दक्षन दिशा उसके दाई तरफ है दिल्ली की इस्थिति ये भारत का मानचित्र है चार मुख्य दिशाएं उत्तर, पूर्व, दक्षिन और पश्चिम बानचित्र पर दी हुई है क्या आपको पता है कि दिल्ली भारत की राश्ठानी है और ये भारत के उत्तर में स्थित है दिशा सूचक ये एक दिशा सूचक है ये एक प्रकार का यंत्र है जिसका उपयोग दिशाओं को जानने के लिए किया जाता है दिशा सूचक में एक तीर होता है जिसमें एक सिर और एक पूँच होती है सिर हमेशा उत्तर दिशा की ओर संकेत करता है और पूँच हमेशा दक्षन की ओर संकेत करती है आओ खेलें दिशा को पहचान कर उसके सही नाम पर क्लिक करें हमने क्या चर्चा की? उत्तर, पूर्व, पश्चिम और दक्षन चार मुख्य दिशाएं है दिशा सूचक का प्रयोग दिशाओं को जानने में किया जाता है